मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं RK sir एक बार फिर से आपके सामने एक topic how to tackle your child पे लेके आया हूँ और उसके कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आज आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ कुछ सेवन स्टेप्स लिखे हैं और इन सारे स्टेप्स को ख़त्म होने तक आपको मालूम हो जाएगा कि आपको अपने चाइल्ड के साथ क्या नहीं करना है। जो सबसे मेजर मिस्टेक हम करते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम हमको फेस करनी पड़ती है, उसको पढ़ाने से लेके उसको सिखाने से लेके बहुत सारी ऐसी और चीज़ों में। अगर हम इन पॉइंट्स के बारे में जो मैं स्टेप वाइज अभी डिस्कस करने जा रहा हूँ, अगर हर एक पॉइंट्स को आप वीडियो के एंड तक सुनेंगे तो आपको मालूम होगा कि आपको अपने चाइल्ड के साथ क्या-क्या नहीं करना है, जो कि अमूमन यूजुअली हर एक पेरेंट्स अपने चाइल्ड के साथ करते हैं। जितने भी स्टूडेंट्स, जितने भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, बहुत ध्यान से आपको हर स्टेप्स को सुनना है। चलिए पहले हम बात करते हैं फर्स्ट स्टेप की। मैंने यहाँ लिखा है don't demonstrate your child before anyone. पहली लाइन का क्लैरिफिकेशन क्या है कि don't demonstrate your child before anyone, अपने बच्चे का कभी भी किसी दूसरे के सामने प्रदर्शन ना करें, डेमोन्स्ट्रेशन ना करें। अमूमन हम ये गलती करते हैं, जब भी हमारे घर पे कोई आता है, हमारे चाहे वो रिलेटिव्स होता है, चाहे हमारा नेबर होता है, चाहे आसपास के जो भी लोग होते हैं जिनसे हमारा परिचय होता है, हम अपने बच्चे को तुरंत कॉल करते हैं। वो मैं बात कर रहा हूँ नर्सरी, प्री नर्सरी, आपके L K G, U K G, first, और अमूमन हमने देखा है कि सेवन्थ, एट्थ, नाइन, टेंथ तक भी बच्चों का डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, जो कि बहुत बहुत बड़ी मिस्टेक है। उसमें हम क्या करते हैं, बच्चे को कॉल करते हैं और किसी एक टॉपिक को, बेटा इनको टेबल, टेबल बोल के सुनाओ, इनको ए फॉर एप्पल बताओ कैसे हैं, स्माइल कैसे करते हैं, क्राई कैसे करते हैं, तमाम ऐसी तरह की चीज़ें जो हमने उसको सिखाई होती हैं या उसने स्कूल से सीखी होती हैं। हम कोशिश करते हैं कि हमारा बच्चा उनके सामने बोल दे और बस आप खुश हो जाते हैं। ऐसा आज के बाद बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि जब आप उसको बोल रहे होते हैं और वो नए पर्सन के सामने उसके अंदर कुछ हेजिटेशन होती है या उसको अपने साथ वो मिला नहीं पाता है, उससे उसके अपना उसका इंट्रोडक्शन नहीं हुआ होता है, तो वो तमाम तरह की चीज़ें जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप वो नहीं बोल पाता है। और जब वो नहीं बोल पाता है तो आपको भी गुस्सा आता है और बाद में इस बात के लिए आप उसको पनिश करते हैं और फ्यूचर में वो कभी भी किसी के सामने कुछ नहीं बोल पाता। ये बहुत बड़ी समस्या है और ये चाइल्डहुड से ही शुरू होती है और वो हमारी मिस्टेक है कि हम अपने बच्चे का डेमोन्स्ट्रेशन हमेशा सबके सामने करते रहते हैं। तो आज के बाद आपने अपने बच्चे का डेमोन्स्ट्रेशन सबके सामने ऐसे नहीं करना है। चलिए सेकंड थिंग्स पे आते हैं, डोंट कंपेयर विद एनीवन। एक, एक प्रॉब्लम हमारे साथ और भी है कि हम अपने बच्चे का कंपैरिजन हमेशा करते हैं। अमूमन यूजुअली पेरेंट्स, आप लोग भी शायद करते होंगे, आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा कि हम अपने बच्चे को अपने साइड रख के और एक पड़ोसी के बच्चे को जो, जो जिसके बारे में हमने सुना होता है, हम तुलना करना शुरू कर देते हैं। देखो रमेश का जो लड़का है, देखो कितना अच्छा पढ़ाई करने में कितना अच्छा है, वो ज़्यादा नहीं खेलता है, वो ज़्यादा टीवी नहीं देखता है, वो ज़्यादा मोबाइल नहीं देखता है, वो ये नहीं करता है, वो वो नहीं करता। तमाम ऐसी तरह की चीज़ें डिस्कशन हम पूरे फैमिली मेम्बर के सामने आप उस बच्चे का कंपैरिजन करते रहते हैं। इससे बच्चे में एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है। वो बच्चे को बार बार जब आप याद दिलाते हैं कि आप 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 इतने बुरे हो, आप टाइम वेस्ट करते हो, आप लोगों से झगड़ा करते हो, आ, वो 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 ज़्यादा अच्छे हैं, आप ज़्यादा अच्छे नहीं हो, तो इस बात का उसके दिमाग पे लगातार लगातार प्रभाव पड़ता है और अंत में वो बच्चा ठीक नहीं हो रहा था, अंत में उसका दिमाग उसको रियलाइज़ करा देता है कि वो औरों से इन्फीरियर है, वो औरों से कम है, उसके अंदर क्वालिटी कम है। तो इस बात का आगे से ध्यान रखना है कि अपने बच्चे का कंपैरिजन सभी के सामने, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर हों, चाहे आपके रिलेटिव्स हैं, चाहे आपके नेबर हों, उनके सामने उनका कंपैरिजन नहीं करना है। किसी भी चीज़ को लेकर कंपेयर नहीं। हर एक चाइल्ड अपने आप में अलग होता है, उसका माइंड सेटअप अलग होता है, उसमें सीखने की क्वालिटी, उसमें एबिलिटी बहुत सारी अलग होती है, तो उसका कंपैरिजन नहीं करना है। Third thing, don't discuss with him in public. ये एक गलती और हम लोग करते हैं कि हम अपने बच्चे को अगर कुछ समझाना होता है तो ये नहीं देखते कौन सा प्लेस है, उसको फैमिली के सामने समझाना शुरू कर देते हैं, सबके सामने, उसको रिलेटिव्स बैठे हैं उनके सामने समझाना शुरू करते हैं, या अपने नेबर जो बैठे हैं या दो चार लोग बाहर से जो आपके फ्रेंड सर्कल के हैं उसके सामने हम बच्चे को उसको डिस्कस करना उसे शुरू कर देते हैं किसी ऐसे चीज़ के ऊपर जिस पे उसकी कहीं ना कहीं कोई कमी निकली होती है, और वो हम सारी बातें पब्लिकली अपने नेबर को, उस रिलेटिव्स को और अपने फैमिली मेम्बर को बता बता के उसको करते हैं। इससे क्या होता है कि बच्चे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो डेवलप होने वाली होती हैं, जो उसके अंदर से बाहर निकलने वाली होती हैं, वो दबना शुरू हो जाती हैं और अंत में वो बच्चा बिल्कुल चुपचाप रहने लग जाएगा, वो बच्चा किसी से बात नहीं करेगा और उसके अंदर जितनी सारी एबिलिटी आनी है, जो चीज़ें उसके अंदर बाहर आनी होती है, वो बिल्कुल बाहर नहीं आ पाएंगी। तो आज के बाद हम कभी भी कुछ भी उसकी मिस्टेक हो, कोई भी उसको ऐसी चीज़ बात हो, तो उसको अलग से ले जाके रूप में, रूम में अलग से बात करनी है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है, don't say no, never, don't, इस तरह से। ये अमूमन पेरेंट्स करते हैं। बच्चे को कब जब भी कोई काम कर रहा होता है तो उसको अरे ऐसा मत करो, ये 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 ऐसे करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी, तुम वहाँ जा रहे हो वहाँ पे गिर जाओगे, इसको छूना नहीं है, वो नहीं करना है, ये नहीं करना। हमेशा अपनी बोलचाल की भाषा में हम no, never, don't, don't take it, don't talk like that, don't do this, इस तरह के डोंट, जो जितने डोंट हैं हम उनको लगा लगा के उसको ये रियलाइज़ कराते रहते हैं कि जितनी भी एक्टिविटी वो कर रहा है अपने मन से या जो भी कुछ करना चाह रहा है वो वो कर नहीं पाएगा। अब, अब ये, ये इनडायरेक्टली हम उसके माइंड में लगातार दो चार पाँच साल तक फीडिंग करते हैं और अंत में अगर कुछ वो क्रिएटिव करना चाह रहा है तो अब वो बिल्कुल नहीं कर पाएगा। तो ये, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपने ध्यान रखना है कि अब बच्चे को हमेशा आप no, never, don't, don't, Take it, don't do that, don't go there, इस तरह नहीं करना है। अगर उसके पीछे कोई जेन्युइन रीज़न है तो आप उसको कुछ बता के अच्छे से डिस्कस करके तो ही मना करेंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, टॉक लॉजिकली। हम अमूमन क्या करते हैं बच्चों को, क्योंकि ट्वेंटी वन सेंचुरी में हम लोग एंट्री कर चुके हैं, अब बच्चों का जो स्टैंडर्ड लेवल है, बच्चों का जो माइंड लेवल है, बच्चों का जो ग्रेस्पिंग पावर है बहुत ज़्यादा है। बच्चे छोटे से लेवल पे ही बहुत सारे इंटरनेट, मोबाइल, आप जो भी नई टेक्नोलॉजी है वो यूज़ करते हैं, जो हम अपने टाइम में थर्टी फोर्टी के एज में करते थे। अब होता क्या है, हम उनको जब कोई चीज़ समझाते हैं तो लॉजिक ज़रूर देना चाहिए उनको, उनको बताएं कि किस वजह से आपको ये नहीं करना है। जब आप बच्चों को लॉजिकली ट्रीट करते हैं, लॉजिकली कोई बातचीत बताते हैं, तो बच्चों को धीरे-धीरे समझ में आने लगता है कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो ये हो जाएगा, अगर मैंने उसको ऐसे पिंच किया तो वो मुझे कुछ कहेगा, अगर मैंने यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें रखी या प्लग के अंदर मैंने अपनी फिंगर को इंसर्ट किया तो मुझे करंट लगेगा। उनको लॉजिक बताना, एकदम से नहीं ऐसा नहीं करो, वैसा नहीं करो, ये नहीं करो, ये नहीं, उसके पीछे का कारण ज़रूर बताना है। तो बच्चे उसको फिर लॉजिकली समझेंगे और फिर ट्रीट करेंगे जब आप, तो अच्छे से हैंडल होंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपका प्रेज बिफोर एवरीवन। एक ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रेज बिफोर एवरीवन वाला, कि आप क्या करें, बच्चे के अंदर कोई ना कोई ऐसी खास बात तो होती है जिसे कारण आप बच्चों से बहुत खुश रहते हैं। तो जब भी अगर आपको कुछ करना ही है, आपका मन नहीं मान रहा है कि आपके रिलेटिव के आगे इनका कोई शो डेमोन्स्ट्रेट करना है या आपके नेबर्स के आगे या अपनी फैमिली में, तो उसकी किसी अच्छी बात के लिए उसको प्रेज़ कीजिए। उसमें जो अच्छी क्वालिटी हो उनको बताइए कि देखो इसके अंदर ये बहुत अच्छी बात है, और ये प्रेज़ ऐसी चीज़ है जो आपके बच्चे में वो सारे गुण पैदा कर देगा, वो सारी एबिलिटी ला देगा जो उसके अंदर नहीं है। हर एक व्यक्ति को पूरे वर्ल्ड के अंदर अपनी प्रशंसा बहुत अच्छी लगती है, अपने बारे में सुनना बहुत अच्छा लगता है, और वो भी अच्छा सुनना अच्छा लगता है। जब भी ऐसा आप करेंगे तो उसके अंदर बहुत सारी एनर्जी, बहुत सारा मोटिवेशन इंटरनली डेवलप होगा। इससे क्या होगा, बच्चा बाकी सारी एक्टिविटियाँ भी बहुत इंजॉय होके करेगा। तो ये इस, इस, इस पॉइंट का आपने बहुत ध्यान रखना है। प्रेज वाला जो पॉइंट है, प्रेज, आपने बच्चे का प्रेज उसकी अच्छी बात के लिए जो हो पब्लिकली वो ज़रूर करना है। नेक्स्ट और लास्ट वाला पॉइंट, आप अगर चाहते हैं कि बहुत सारा चेंज, बहुत सारा बदलाव आपके बच्चे में हो, तो आप कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो करना सीख लीजिए, जैसे say good, well done, very nice, marvellous, excellent. ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं अगर आप बार-बार बोलचाल की भाषा में अपने बच्चे को ट्रीट करते समय यूज़ करते हैं तो उसके अंदर वो सारे चेंजेज ला सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो ये कुछ पॉइंट मैंने आज आपको बताए, seven points how to tackle your child. अगर आप वाकई एक अच्छे पेरेंट्स बनना चाहते हैं, आप वह चाहते हैं कि आपका बच्चा आपको बहुत पसंद करे, आपकी हर बात माने, तो इस तरह से अगर आप टैकल करते हैं तो आप अपने बच्चे के अंदर वो सारी चीज़ें देख सकते हैं जो आप शर्मा जी के बच्चे में देखते हैं या वर्मा जी के बच्चे में देखते हैं या किसी ऐसे पेरेंट्स में देखते हैं जिनका बच्चा आपको वेल मैनर्ड और एजुकेटेड लगता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
नेक्स्ट वीडियो में बच्चों से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैं आपको लेके आऊँगा। बस आपसे एक ही बात रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को बहुत सारा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए ताकि बाकी सभी पेरेंट्स को इसका फ़ायदा मिल सके। इन्हीं सभी बातों के साथ मैं RK sir आपसे विदा लेता हूँ। Thank you, have a nice day.